ओके एलो फ्रेंट कैसे वह आप सब मैं हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेश यूटूब चैनल 276 का ये स्टोक है चबर 10 पेशा बनेगा गिरावट में दिरे दिरे खरिदते रहो चले जानते हैं कौन सा ये स्टोक है और क्या टेकनिकल हो और क्या फंडामेंटल हो और किस लेवल पे हमें बाय करना चाहिए और अभी तक हम पने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया त एकस्चलेंट कोलीटी का है एकस्टेंट कोलीटी बाय मैंनेजमेंटरी जिए ग्रोफ एंड कैटल स्टाक्चर फर लॉंग तरम एंवेस्मेंट आप इसकी सेल्स ग्रोफ देख लिजिए 6.24 आप इसकी EBIT ग्रोफ देख लिजिए 6.72 आप इसकी Net Debt To Equity Ratio देख लिजिए ने अब इसके प्लेट शेर देख लिए जीरो नन कम्पनी ने अपने एक भी स्टोक गिरवी नहीं रखा है अब हम इस कम्पनी के वेलियोशन के बारे में बात करेंगे एक्सपेंसिव वेलियोशन पर अभी ट्रेड कर रहा है जो भी वेलियो 221 से 294 के बीच में होगी यह इसको वेलियोशन पर डालेगा आप इसकी P रेशियो देख लिजिए 27.50 आप इसकी EBIT to EBITDA रेशियो देख लिजिए 18.88 आप इसकी Dividend Yield देख लिजिए 2.06% आप इसकी ROCE देख लिजिए 38.37 आप इसकी ROE देख लिजिए 21.51 अब हम इसके quarter लिए result के बारे में बात करेंगे आप इसकी net sales देख लिजिए जो पिछले quarter से इस quarter में 6.38% की upside दिखाई दे रही है आप इसकी net profit देख लिजिए जो भी पिछले quarter से इस quarter में 8.50% की upside दिखाई रही है हाला कि margin में थोड़ा सा हलका सा दबाव देखनों को मिला है जो कि 0.39% अब हम इसके annual result के बारे में बात करेंगे जो कि होता है year to year result आप इसकी net sales देख लिजिए जो कि पिछले year से इस year में 4.19% के एक बढ़िया upside दिखाई दे रही है आप इसके consolidated net profit देख लिजिए वो भी पिछले year से इस year में 11.72% के एक बढ़िया upside दिखाई दे रही है आप इसके operating profit margin देख लिजिए जो भी एक बहुत अच्छी बात है उसमें भी upside दिखाई दे रही है annual result में जो कि करेंगे और upload करेंगे अब हम इसके share holding pattern के बारे में बात करेंगे प्रोमोटर के पास कोई भी stock नहीं है FIS की holding देख लिजिए आप 17.04 आप इसमें mutual fund की holding देख लिजिए 8.5% जिसने पिछले quarter से इस quarter में 0.23% की offset दिखाई है प्रोमोटर के पास कोई भी holding नहीं तो मतलब के उसके plate share भी नहीं होगे अब तो कम बात कर रहे थे ITC के बारे में जो अपनी industry में number one पे है ये company क्या करती है कि तोबे को और जो FMCG product है वो बनाती है large cap stock है dividend भी pay करती एक बढ़िया सा dividend deal है जो है 2.06% अब हम इसके technical के बारे में जानेंगे technical पे जाने से पेले आपने हमारी इस channel को subscribe नहीं किया और subscribe करना भूल गए तो please subscribe कर लो और चलते है technical पे देखते कौन सा buying zone बनता है ITC जो एक बढ़िया company और अपनी industry में लीडर है आप इसके चार्ट को देखिए अपने क्या है कि चार्ट में आपको uptrend में दिखाई देगा लेकिन क्या है कि अभी थोड़े दिन पहले इसने अपना हाई बनाया था बाद में वहांसल में इसके नीचे downtrend स्टार्ट कर दिय जो इसके trend line बोलते है जो long term trend line बोलते है वह यह है जो इसने बार बार इधर support लिया अभी यह क्या है कि अपने trend line के करेबी trade कर रही है आप देखिए इधर support लिया था यहां high बना के बाद भी नीचे आया तब इधर support लिया था अभी थोड़े दिन पे लवप गया था फिर इधर support लिया अभी क्या है कि अपने फिर से trend line के पास आ चुके मिन्स के अपने एक buying level start कर दिया आप जो भी long term वाले उसमें आपको क्या है कि buying करनी हो तो अभी यह start buying zone start आ गया मिन्स के buying zone की तरफ आ गया है आप इसका जो buying zone बोल सकते है जो पहले trend है वह है 75 275 sorry 275 और जो इ इसका zone बनता है buying zone जो दिरे दिरे हम add करके long term के लिए रख सकते है वह zone है 270 मिन्स के 275 से 265 में चलिए अभी तक आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर कर लिए और अगर आए वीडियो आपको कहीं से भी कहीं से अच्छा लगा तो please like, comment और अपने दोस्तों के तब तक के लिए टट्टा, goodbye, joy aim